The linear equation whose each point on its graph has ordinate three times its abscissa पेटा हमें कहा है कि linear equation है जिसका each point हर point उसके graph में किस तरह का है कि उसमें ordinate जो है न वो three times abscissa है तो graph of linear equation क्या होता है पेटा इस ट्रेट लाइन तो कैसे रहा होता है स्पोस्स दो एक्सिस ड्रॉआ करें लाइक दिस तो यह जो horizontal axis होती है इसे x-axis कहते है एक्स एक्स दैश और y-दैश तो यह vertical axis को y-axis कहते है और अब जो graph होता है पेटा लीनियर equation का लीनियर equation ग्राफ अमिशा स्टेट लाइन होता है इट कुड वुड बी लाइक दिस ठीक है अब हो कहते है जो एवरी पॉइंट ओन इस ग्राफ यह लाइन पे जो भी पॉइंट हो गये तैसे मालो एक पॉइंट यह हो गया यह पॉइंट भी हो का जया से इन इस सखश्बूइं पें जो ओडिनेंट होगा तो आफसी सब्सक्राइब मिल जाएंग हर पॉइंट पे अब फिर पॉइंट और consistent सिछा क्या होता है मानलों बी पोवंट की कॉडिने देखो तो यह मालो एकस कोमा पालै है कि vip कर और देट्स ऑफ दापॉइंट क्या है एकस कोमा वाई जो यह X की वैल्यू है इसे हम epsisa consider करते हैं क्या consider करते हैं x की value को epsisa और जो y coordinate होता है it is considered as ordinate इसे हम ordinate consider करते हैं अब देखें बेटा condition क्या दिया है each point on its graph has ordinate 3 times epsisa यानि कि अगर हम 3 times epsisa करें करें तो हमें क्या मिलेगा ordinate मिलेगा और हम यह भी कह सकते कि ordinate is 3 times epsisa ordinate epsisa का 3 times 3 times का मतलब 3 multiply epsisa times का मतलब multiply होता है बेटा so 3 multiply epsisa is equal to ordinate अब epsisa I have explained क्या होता बेटा x coordinate तो epsisa की जगे हम x लिख देंगे तो it would become 3x और ordinate की जगे हम क्या ले लेंगे बेटा value of y अब इसको shift करो बेटा y को हम x के साथ shift करेंगे यहां यह plus y है जब यह 3x के साथ आएगा तो यह minus y जाएगा और rhs में क्या बचरे बेटा 0 so equation क्या बनी 3x minus y is equal to 0 so option b is our answer 0